हेलो दोस्त, आज के वीडियो देखने के बाद आपको पूरा आइडिया लग जाएगा आखिर jet engine काम कैसे करता है। jet engine fighter plane के रियर एंड पे लगा होता है, जो आप ये एनिमेशन में देख सकते हैं। यहाँ पे आप देख रहे होंगे कितने सारे पार्ट से मिलके इंजन बना होता है। इसमें इंपॉर्टेंट पार्ट्स जो होता है वो है fan, gear box, compressor, combustion chamber, turbine, bearing, shaft, adjustable exhaust port etcetera. इसमें मल्टी स्टेज का फ़ैन लगा हुआ है जो एटमॉस्फेरिक एयर को सक करके अंदर खींचता है, जिसे very high air flow maintain होता है। ये फुल्ली ओपन देख के आपको लग रहा होगा कि अरे हवा अंदर जाएगा तो फिर ये कहीं से भी इधर उधर चला जाएगा। वेट वेट, ऐसा नहीं होता है। ये पूरा सिस्टम चैम्बर से कवर होता है एंड जो गैप होता है वो बहुत ही कम होता है, ताकि जिस पाथ से एयर को मूव कराना है वैसे ही एयर मूव करेगा। इसके बाद एयर मल्टी स्टेज कंप्रेसर में जाता है। आप एक चीज़ सोच रहे होंगे, अरे भाई ये मल्टी स्टेज क्यों है हर जगह? तो इसका सिंपल आंसर है, हमें very high air flow and very high pressure ratio चाहिए, तभी हमें ज़्यादा से ज़्यादा पावर आउटपुट एंड थ्रस्ट मिलेगा। वेट, एक और डाउट आ रहा होगा कि अब ये प्रेशर रेशियो क्या होता है। ये वीडियो में देखो सिक्स स्टेज का कंप्रेसर लगा हुआ है। Pressure ratio means six stage के बाद जो प्रेशर होगा उसको फर्स्ट स्टेज पे जो प्रेशर होगा उसे डिवाइड करना है। इसका मतलब है ये किसी कंप्रेसर का कैपेसिटी को बताता है कि कितने ज़्यादा एयर को कंप्रेस कर सकता है। उसके बाद कंप्रेस्ड एयर कंबस्टन या फिर उसे कंबस्टन चैम्बर भी कहते हैं उसमें जाएगा, वहाँ पे फ्यूल इंजेक्ट होगा एंड फायरिंग होगा। उसके बाद ये हाई एनर्जी गैस टरबाइन में जाएगा एंड टरबाइन को वेरी हाई स्पीड से रोटेट करेगा, जिसकी वजह से पूरा सिस्टम चलेगा, फैन, कंप्रेसर, एवरीथिंग। फिर आपको एक डाउट आ सकता है कि जब इंजन स्टार्ट होता होगा तब उस टाइम फैन एंड कंप्रेसर कैसे चला होगा। तो भाई शुरू में स्टार्टिंग के लिए मोटर लगा होता है, जब साइकिल रिपीट होने लगता है तब ये मोटर बंद हो जाता है। टरबाइन में एक्सपेंड होने के बाद ये high pressure gas exhaust port से बाहर जाएगा विथ वेरी हाई प्रेशर, जिसकी वजह से ही एयरक्राफ्ट को थ्रस्ट मिलता है। As per Newton third law, जितने फोर्स से गैस बाहर जाएगा इतने ही ज़्यादा बैक फोर्स जिसे थ्रस्ट कहते हैं वो मिलेगा। इस तरह से इंजन काम करता है। GE414 engine अभी यूएसए का powerful fighter jet F eighteen super hornet, Saab का ग्रिपन ऐसे जेट को पावर दे रहा है एंड आने वाले टाइम में यही इंजन हमारे तेजस मार्क टू को पावर देने वाला है। इस इंजन का डील फाइनल हो गया है एंड इस ईयर से शायद HAL and GE मिलके India में इंजन का प्रोडक्शन स्टार्ट करने का प्लान कर सकता है। वो भी HAL को 80% technology transfer मिलेगा इस jet engine का। This will be game changer for India's defence sector. अभी तक दुनिया में सिर्फ चार देश हैं जो 100% jet engine produce कर सकते हैं, USA, Russia, UK and France. France से भी हमारा jet engine production deal under technology transfer का पूरा पॉसिबिलिटी है इन फ्यूचर। GE414 का कुछ टेक्निकल स्पेसिफिकेशन को जानते हैं। आप इसमें देख सकते हैं 98 किलो न्यूटन का थ्रस्ट जनरेट कर सकता है ये इंजन। एयर फ्लो देखो कितना हाई है, एक सेकेंड में 77 केजी एयर को फ्लो होता है इंजन से।
प्रेशर रेशियो देखो कितना ह्यूज है, 30 गुना ज़्यादा प्रेशर इंक्रीज कर सकता है इसका कंप्रेशर। India ने 1980s में जब Tejas पे काम करना चालू किया तो उस टाइम गवर्नमेंट का ये प्लान था कि इसमें jet engine भी अपना ही हो। आपने नाम सुना होगा kaveri engine के बारे में, काफ़ी ट्राई किए हमने बट पार्शियल ही सक्सेस ही मिला। अभी तक हम इसे रेडी टू ऑपरेट कंडीशन में नहीं बना पाए हैं। नाउ अब हम प्लान कर रहे हैं कि अदर कंट्री के हेल्प से फिर से कावेरी को रीडेवलप किया जाए। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।